नमस्कार इस special bulletin में आप सभी का बहुत स्वागत आपके साथ मैं हूँ दिपकारेगी सीमा हैदर पाकिस्तान से भारत आई वो महीला जिस पर दो मुलकों की निगाएं ठिकी वी है कोई उसके प्रेमिक का मानता है तो कोई किसी को सीमा हैदर जासूस लगती है लेकिन यूपी अब तक सीमा हैदर ने सुनाई है सच सिर्फ उतना नहीं है आज जो एक साथ सीमा हैदर से जुड़े कई किरदार के संसनी खेस खुला से करेंगे और खुलेगी सीमा हैदर की सीक्रेट डाइरी और सामने आएंगे सीमा से जुड़ेवे कई ब्लैक चैप्टर जो आपको हम दिखाने जा रहे है कि आखिर देखिए सीमा हैदर का ये ब्लैक चैप्टर क्या है कि क्या तुमने कभी मुझे मारा नहीं मुझे जी में तो यार कन्फर्म नहीं है कितने में बेजा सीमा ने 20 लाग का बेजा 19 लाग का बेजा सीमा हैदर ने जो चुपाया बाकस्तानी पते ने बताया बाक आर्मी में भाई फॉजी सीमा ने क्यों नहीं बताया हिंदुस्तान आने का इंतसाम किसे बेचा सीमा ने मकाम है कन्फर्म नहीं है कितने में बेजा सीमा ने 20 लाग का बेजा 19 लाग का बेजा सीमा हैदर पर सुलक्ते सवाब सरहत पार से मिलेंग जवाब सीमा की सीक्रिट डाइरी में दफन कितने बलैक चेक्टर मैंने सच तो बोला आप समझा पाई यह कोई समझाने वाली बात नहीं थी उन्हेंने पूछा मैंने सच बोला आप जो कहेंगे वो वैसा यह करेंगे हम सीमा हैदर का एटियस से पूछ ताच के बाद का यह सबसे ताजा बयान है जिसमें उसने दावा किया है कि उससे जितने भी सवाल किये गए उसके सारे जवाब उसने सच बताएं पर सच तो बोलना था सच की जीत होती है और मजी भरोसा है सीमा और सचिन से यूपी एटियस की टीम ने दो दिन पूछ ताच की थी ताकि सीमा हैदर का सच सामने लाया जा सके पता चल सके कि ये वाख़ई सीमा प्यार में पढ़कर लॉइडा तक पहुची है या भैर वह कोई पाकस्तानी जासूस है सुत्रों के मुदाबिक सीमा हैदर ने एटियस को पूस्ताच में सारे सवालों के जवाब दी है लेकिन जो जमानत मिलने के बाद सीमा ने कहानी मीडिया के सामने दोराई, लगपब वैसी ही कहानी चाच अजनसियों के सामने भी दोराई है यही वज़े है कि जाच एजन्सियों की तफ्तीस अभी खत्म नहीं हुई है और द्वारा सीमा से उस्ताज की जा सकती है खानूनी जानकारों का दावा है कि अगर सीमा चासूस से नहीं निकलती है तो अब एध तरीक से भारत में घुसने की वज़े से उसे डीबोट किया जा सकता है हलाकि अब भी सीमा इसी बात पर आड़ी है कि वो पाकस्तान नहीं जाएगी क्योंकि सीमा को पाकस्तान में खत्रा नजर आता है उसे डर है कि कहीं उसका मुर्डर ना कर दिया जाए में वापिस नहीं जा सकती वहां में बुरी मौत इंतजार कर रही है तो यहां का कानून ऐसा गलत नहीं करेगा मेरे साथ मैं यहां की बहू हूँ मैं यहां उमीद लेके आई हूँ यहां का कानून ऐसा नहीं करेगा यकीन है मुझे भरोसा है ट्रस्ट कहूंगी ट्रस्ट है तो मैं अब यहां की बेटी हूँ यहां की बहूँ पाकिस्तान मुझे मेरे लिए मतलब परायदेश बन चुका है बीडिया के सामने अपनी बात रखने का सीमा हैदर का लहज़ा ऐसा है जैसे उसे ट्रेनिंग मिली हो खेर अभी जाँच एजनसियों के तरफ से सीमा और सचिन को छोड़ दिया गया लेकिन दोनों को सिरक्षम वहिया कराई गई ताकि सीमा को किसी तरह का नुकसान ना पहुंचे सुत्रों के मताबिक जाँच एजनसि को आशन का है कि कोई सीमा पर हमला कर सकता है इसलिए एजनसियां कोई कोता ही नहीं बरतना चाहती ये तो बात हुई सीमा की ताज़ा कहानी ही लेकिन सीमा का पाकस्तानी पती गुलाम हैदर एक बार फिर मीडिया के सामने आया उसने सीमा से जुड़े कई चोकाने वाले खुला से किये जिस से पता चलता है कि जो कुछ सीमा हैदर ने बताया है सच सिर्फ उतना नहीं है घुलाम हैदर ने दावा किया है कि सीमा से उसकी दूसरी शादी थी और दोनों ने लव मेरिज़ की थी हाला कि शर्वाद में इस शादी के लिए परिवार के लोग तयार नहीं थी देखा हुआ था पहले हुड़ा हलका फुलका आना जाना था फिर मुबाल से राप्ता हुआ शुरू में मिसकौल के जरीए फिर माँ दो तीन माँ बाद हुआ इसके बाद हमने जेकमाबाद कोर्ट पे जाके निकाय किया आपका जो यहां वहां पे सिंध में आपका जो अलाका है वो जेकमाबाद है? और मेरा है घर्वाली का कोट बंला, खर पर रिन्धा जाना गोट है, सीमा अधर का रहने वाला है, असल. सीमा हिदर को पहली बार आपने कब और कहां पर देखा था? मैंने देखा था, अधर कोट बंला पर देखा था, फिर अधर से हम दोनों गए, जिकमाबाद कोर्ट मेरेज किया फिर हमने निकाह किया निकाह किया निकाह के बाद फिर हम जिकमाबाद से अधर गए कराची कोर्ट मेरेज पर बात क्यों आई थी उसके घरवाले राजी नहीं थी या पिर आपके घरवाले राजी नहीं थी भारत आने के बाद सीमा हैदर पूरी तरह से हिंदू हूलिया रख रही है इसे देखकर कोई नहीं कह सकता कि सीमा मुस्लिम थी लेकिन खुलाम हैदर का दावा है कि पाकस्तान में रहते हुए सीमा बाखाइदा नमाज पढ़ा करती थी और बांके मुस्लिम भीती रिवादों का अनुसरर करती थी नियूस्टन डिफॉर ने खुलासा किया था कि नौइडा आनी से पहले ही सचिन और सीमा की मुलाकाद नेपाल में हो चुकी थी दोनों ने काटमांडू के एक होटेल में साथ दिन गुजारे थे अब इसके सबूत हम आपके सामने लेकर आएं साथ ही बेनगाब कर रहे हैं सचिन का सफेद जूट एडियस के पूछताच में सीमा हैदर ने खुलासा किया था कि वो दस मार्च को नेपाल के काटमान लू आई थी यहाँ सीमा और सचिन नियो विनायक होटेल में 17 मार्च तक रुके थे वकॉल होटेल मालिक सीमा के आने से एक दिन पहले ही सचिन होटेल पहुच गया था और उसने होटेल में रूम नमबर 204 बुक कर आया था लेकिन यहां सचिन ने होटेल वालों को जूंट बोला, उसने अपना नाम सचिन मीडा नहीं बलकि शिवांश बताया था सचिन ने ना सिर्फ अपना नाम खलत बताया, बलकि सीमा की पहचान भी छेपाई थी, उसने होटेल वालों को खलत जानकारी दी, उसने सीमा को अपने प्रेमी काना बताकर पतनी बताया था साथी सीमा के पाकस्तानी होने की जानकारी भी कुपत रखी थी, उसने सीमा को प्रीती बताया था, इसलिए जब पाकस्तान से काटमांडो पहुंची सीमा होटेल पहुंची, तो होटेल वालों ने उसकी जादा परताल लहींगी अलोक साथ आठ दिन तक जयादा शी जयादा तो रुममेश होते थे दिन बार, तो सुबे सामको बहार निगलते थे, तो फिर जल्दी आ जाते थे, क्यूंकि हमारा ओटेल सामको साड़े नोव, दस बजे इसा क्लोज हो जाती है, तो अलोक आठ, साड़े आठ बजे पोज सबाल ये कि सचिन हर जगे जूट क्यूं बोल रहा था उससे अपनी पहचांच छिपाने के जरूरत क्यों लगी इतना ही नहीं जाँच में खुलासा हुआ है की होटेल में 500 रुपे प्रते दिन के हिसाब से रोम बुक किया गया था दावाहे की ज़्यादा तर वक्त दोनों होटेल रोम में ही बताते थे कुछ वक्त के लिए ही बाहर निकलते थे लेकिन समय से वापस लोटाते थे हमको जब न्यूज में दिखा तो मालूम बड़ा है उलोक सिमा शाचिन था उलोक जब इंटरी क्या था दूसरे नाम से क्या था सिमा का कराँची से दोबई के रास्ते नेपाल पहुँचना दूसरी तरफ नौईडा से सचिन का कातमान दू पहुँच जाना क्या सिर्फ इतना खुछ पियार के लिए कि अगया अगर पियार के लिए किया गया तो इतने जहूट क्यूं बोले गए सीमा के पती ने ताज़ा इंटर्वे में दावा किया है कि वो हर महीने सीमा को पहले 40 से 50 हजार जब की बीटे 2 साल से 80 हजार रुपए घर खर्च के लिए भीज़ता था सीमा के परोसियों और परिवार ने भी तस्दीक की कि घुलाम हैदर बच्चों को अच्छी परवरिश देने के लिए साओधी अरब गया था साथे जिस तरह से घुलाम हैदर हर महीने अच्छी खासे रकम सीमा को भीज़ता था उससे साफ है कि उसे परिवार के फिक्र थी लेकिन सीमा ने आरोब लगाया था कि उसके साथ मार भी धूदी थी घुलाम हैदर उससे अच्छी से नहीं रखता था इसलिए जब उसे सच्छी से सच्छा प्यार मिला तो उसने पाकिस्तान ही छोड़ने का फैसला कर लिया तो आपगाया तो जितर जिल्लत तुमने मुझे दी कितनी बार तुमने मुझे तुमने कभी मुझे मारा नहीं क्या तुमने कभी मुझे मारा नहीं क्या कई बार में घार छोड़की चले नहीं क्या क्या कई मुझे तीम साल हो रहा है अब कराची के एक परोसी ने साफ किया है कि सीमा के आरोप निराधार है बलकि उसने शरीफ इंसान गुलाम हैदर के साथ धोके बाजे की है अगर इसके बातों में सचाई है तो सवाल उड़ता है कि सीमा हैदर ने फिर क्यूं घुलाम हैदर के साथ धोका किया और आवएध तरीके से भारत चली आई जो हاب चार जलाई को गरफ़तारी के बाद कई ऐसी चीज़े हुई जिसके बाद यूपी पलिस से लेकर रौँ तक इस केस में शामल हो गई ए यूपी पलिस शुरवाती जचकी और चार जलाई को सीमा के साथ सचिन को गरफ़तार किया UPATS, IB के इंपुट पर सीमा और सचिन से दो दिन तक पोच्चताच की, सेफ हाउस में शिफ्ट किया IB, सीमा पाकस्तान से भारत में कैसे आई जाँच कर रही है ISI से कनेक्शन के जाँच भी कर रही है RAW, IB को इंपुट दिया गया कि सीमा के भाई और चाचा पाकस्तानी फाँच में है इस केस में सीमा हैदर के खिलाफ जाँच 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 जाँजियों को कई एहम सुनुट